वंश और रदमा की प्रेम कहानी पहेली सी बनती जा रही है। दोनों जतना करीब आते हैं उतनी ही और दूरिया बढ़ जाती है। अब ऐसा लग रहा है कि वंश रदमा के साथ कोई गेम खेल रहा है। क्यूंकि रदमा की अतीच से जुड़ा हर राज जानने के बावजूद वंश रदमा के साथ ही साजशे रचरा है। वंश ने रदमा के घर लोटने की खुशे में रखी है पाटी जहां वंश रदमा को अपनी बाहू में उठा कर घर ले आता है। जी हां वंश का गेम प्लान ही कुछ हटके है, प्यार भी है और शायद तकरार भी है। इसलिए तो पाटी में रदमा को वंश ने कहा कि वो उसकी आखरी रात है। जिसे सुन रदमा भी चौक जाती है। इन सब के बीच अब होगी न्यू एंट्री यानि अक्ट्रिस मांसे श्रिवास्तव की एंट्री जो वी आर मेंशन में आकर इशानी के रूम में जाती है। इशानी के कपड़े पहन कर आ जाएगी वो पाटी में। पाटी में वो रदमा के पास जाती है। मानो जैसे उसे कुछ बता ना हो आहना ने पहले भी रिदिमा को कॉल किया था पर रिदिमा के साथ वंश के अवाज सुन आहना ने फोन कट कर दिया वैसे कहा जा रहा है कि ये न्यू एंट्री यानि आहना वंश और रिदिमा के जिंदगी में लाएगा तूफान उनके रिष्टे में आएगी बड़ी दिवार आने वाले एपिसोड में काफी सारे रास खुलेंगे जानने के लिए बने रहे हमारे साथ फीफा फूस टीवी को सब्सक्राइब जरूर करे